Welcome to NEXT EXAM. आज है 8 November 2023 और 8 November 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कैंसर के शीघ्र पहचान, रोकथाम और उपचार के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 7 नवंबर को ही एक और इम्पोर्टेंट डे मनाया जाता है, शिशु संरक्षण दिवस। तो ये दो इम्पोर्टेंट डे 7 नवंबर को मनाए जाते हैं। अभी 1 नवंबर को विश्व शाकाहार दिवस मनाया गया। 2 नवंबर को पत्रकारों के खिलाफ अपराधों के लिए दंड समाप्त करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 3 नवंबर को विश्व जेलीफिश दिवस और अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस मनाया गया। 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। 6 नवंबर को युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो नवंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में syed mushtaq ali trophy का खिताब किस टीम ने जीता है? तो अभी पंजाब की टीम ने बड़ौदा की टीम को हराकर syed mushtaq ali trophy खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। syed mushtaq ali trophy ये टी ट्वेंटी क्रिकेट की एक ट्रॉफी है और इसका आयोजन बीसीसीआई करता है। अभी पंजाब ने बड़ौदा को हराकर ये syed mushtaq ali trophy जीती है। अब पंजाब ने जीती तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। अभी पंजाब के मुख्यमंत्री को सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया।
पंजाब सरकार ने राज्य को नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप इनिशिएटिव शुरू किया है। पंजाब के नवा पिंड सरदारवा गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार मिला और पंजाब सरकार अवशेष मुक्त बासमती चावल की खेती का पायलट प्रोजेक्ट शुरू कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पचानवेवां सदस्य बना? तो अभी चिली अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि international solar alliance का पचानवेवां सदस्य बना है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है ये क्या है, international solar alliance. तो आपने कर्क रेखा का नाम तो सुना होगा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ऐसे एक है मकर रेखा यानी कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इन दोनों के बीच में जितने भी देश पड़ते हैं इन देशों पर सनलाइट सबसे ज़्यादा पड़ती है। इसी सनलाइट का यूज एनर्जी के रूप में करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन बना और अब इसका पचानवेवां सदस्य चिली बन गया है। अब चिली तो ये है मैप में चिली। चिली की कैपिटल क्या है? सेंटियागो। चिली की करेंसी क्या है? चिली पैसो। और चिली के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Gabriel Boric. कौन है? Gabriel Boric. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने तंजानिया के जांजीबार में पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया है? तो अभी आईआईटी मद्रास ने तंजानिया के जांजीबार में पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आईआईटी की बात है तो अभी केबीआईसी ने आईआईटी दिल्ली में नए खादी इंडिया आउटलेट का उद्घाटन किया। आईआईटी कानपुर ने स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए आईसीआईसीआई बैंक के साथ साझेदारी की। आईआईटी दिल्ली ने मिट्टी के कटाव की पहली राष्ट्रीय स्तर की मैपिंग की है। लेफ्टिनेंट जनरल कुंवरजीत सिंह ढिल्लों को आईआईटी मंडी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का प्रमुख नियुक्त किया गया और एक गुमनाम दानदाता ने आईआईटी बॉम्बे को 160 करोड़ रुपए का दान दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में एक तिहाई से अधिक परिवार 6000 रुपये प्रति माह पर गुजारा करते हैं? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और ये रिपोर्ट है जो जाति सर्वेक्षण हुआ है, इसकी डिटेल्ड रिपोर्ट है। इस डिटेल्ड रिपोर्ट में ये सामने आया है कि बिहार में एक तिहाई से अधिक परिवार 6000 रुपये प्रति माह पर गुजारा करते हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक तिहाई से अधिक परिवार ऐसे हैं जिनकी मासिक इनकम 6000 या 6000 से कम है। इतने कम में ये एक तिहाई परिवार गुजारा करते हैं।
अब बिहार, तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? राजेंद्र आर्लेकर। अच्छा, अभी बिहार के मुख्यमंत्री ने रबी महाअभियान 2023 का शुभारंभ किया। बिहार में शिक्षकों को टेस्ट के माध्यम से सरकारी कर्मचारी का दर्जा दिया जाएगा। बिहार के उद्योग विभाग ने बेंगलुरु में इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया और बिहार सरकार ने न्यायिक सेवाओं में ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण की घोषणा की। अच्छा, बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ब्राजीलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता है? तो अभी मैक्स वर्स्टप्पन ने ब्राजीलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। रेडबुल कंपनी के फार्मूला वन ड्राइवर हैं मैक्स वर्स्टप्पन और इन्होंने ही अभी ब्राजीलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता है। अच्छा, मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 ये मार्को वेजेंसी ने जीता। सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2023 ये कार्लोस सैंज ने जीता। मैक्स वर्स्टप्पन ने इटालियन ग्रैंड प्रिक्स जीता और डच ग्रैंड प्रिक्स 2023 ये मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार गाय जनगणना कराएगी? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने यह घोषणा की है कि उत्तर प्रदेश सरकार गाय जनगणना कराएगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। उत्तर प्रदेश में भारत का पहला जल विश्वविद्यालय खुलेगा। रन फॉर यूनिटी कार्यक्रम का आयोजन लखनऊ में किया गया। भगवान बुद्ध की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा कौशाम्बी में स्थापित की जाएगी। और उत्तर प्रदेश सरकार तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव आयोजित कर चुकी है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। अच्छा, ये जो दुधवा नेशनल पार्क है यहीं पे गेंडा पुनर्वास योजना शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपने पूरे क्रिकेट बोर्ड को बर्खास्त कर दिया? तो आपको पता है अभी श्रीलंका को इंडिया ने 302 रन से हराया। वर्ल्ड कप में 302 रन की शर्मनाक हार के बाद श्रीलंका के क्रिकेट बोर्ड ने पूरा का पूरा बोर्ड बर्खास्त कर दिया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। तो श्रीलंका का ये पूरा का पूरा क्रिकेट बोर्ड बर्खास्त कर दिया गया है। अब श्रीलंका, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। कोलंबो कॉमर्शियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। अच्छा, वनडे वर्ल्ड कप में चार शतक लगाने वाले दुनिया के तीसरे क्रिकेटर क्विंटन डी कॉक बने हैं। अच्छा, वनडे विश्व कप में भारत के सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज मोहम्मद शमी बने हैं। क्रिकेट से जुड़े बैजबॉल शब्द को अब एक कोलिंस डिक्शनरी में जोड़ा गया है। और कोलिंस डिक्शनरी सुन के कुछ याद आया? अभी एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोलिंस डिक्शनरी का 2023 का वर्ड ऑफ द ईयर बना है। वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज शाहीन अफरीदी बने हैं और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 18,000 रन पूरे करने वाले पांचवें खिलाड़ी रोहित शर्मा बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विजाग नेवी मैराथन का आठवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो विजाग नेवी मैराथन इसका आठवां संस्करण विशाखापट्टनम में आयोजित हुआ। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। विशाखापट्टनम के आर के बीच रोड पर पूर्वी नौसेना कमान के द्वारा ये आठवां संस्करण विजाग नेवी मैराथन का आयोजित हुआ। इसमें 12,000 से ज्यादा लोगों ने पार्टिसिपेट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने बुढ़ापा रोधी सफलता का दावा किया है? तो चीन के शोधकर्ताओं ने अभी दावा किया है कि बुढ़ापा रोधी उन्होंने एक मेडिसिन बनाई है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये शोध क्या है? तो चीन के शोधकर्ताओं ने कोशिकाओं का एक ऐसा समूह खोज लिया है जिसको रेगुलर विटामिन सी का डोज दिया जाए तो बुढ़ापे को रोके जा सकता है। अब चीन, तो ये है मैप में चीन। चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चीन के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अभी फिलीपींस ने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर निकलने की घोषणा की। चीन ने झाओ जिंग को अफगानिस्तान में अपना नया राजदूत नियुक्त किया। भारत ने चीन से सौर ऊर्जा आयात में छिहत्तर प्रतिशत तक की कटौती की और आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2023 में चीन टॉप पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख कौन बनी है?
तो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बनी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, ये दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली महिला प्रमुख बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ग्लोबल रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2023 प्राप्त हुआ है? तो ग्लोबल रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2023 ये अभी केरल को प्राप्त हुआ। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। टिकाऊ और महिला समावेशी पहल को बढ़ावा देने के लिए केरल को ये ग्लोबल रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड प्राप्त हुआ है। अब केरल, तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। अच्छा, अभी केरल में पारुमला पेरुन्नल उत्सव मनाया गया। केरल धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बहुभाषी माइक्रोसाइट लॉन्च करेगा। प्रतिष्ठित केरल ज्योति पुरस्कार के लिए टे पद्मनाभन को चुना गया। यूनेस्को द्वारा कोझिकोड शहर को देश का प्रथम साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की गई और देश का पहला संगीत का शहर बनाने की घोषणा किसे की गई? ग्वालियर को। अच्छा, सभी जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र वाला पहला राज्य केरल बना है और केरल राज्य सरकार सर्वाइकल कैंसर की रोकथाम के लिए टीकाकरण कार्यक्रम शुरू करेगी। अच्छा, केरल में अनाईमुड़ी सोला नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम सोला नेशनल पार्क है और साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राज्य अमेरिका के सिएटल में नया वाणिज्य दूतावास खोलेगा? तो अभी अपना देश भारत संयुक्त राज्य अमेरिका के सिएटल में नया वाणिज्य दूतावास खोलेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब भारत खोलेगा तो भारत को लगातार तीसरी बार एआईबीडी का अध्यक्ष चुना गया। भारत आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बना है। भारत लगातार छठे महीने उभरते बाजारों में शीर्ष पर रहा है और वनडे इतिहास में 3000 छक्के लगाने वाली दुनिया की पहली क्रिकेट टीम भारत की बनी है और भारत ने आठवीं बार एशिया कप खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी द्वारा atman नामक उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की गई? तो अभी आईआईटी कानपुर के द्वारा atman नामक उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पहले इसकी फुल फॉर्म याद रखिए, atman। atman की फुल फॉर्म है advance technology for monitoring air quality indicators. IIT Kanpur ने वायु गुणवत्ता की निगरानी के लिए इस उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहली ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा और कौशल परिषद की बैठक कहाँ हुई है? तो पहली ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा और कौशल परिषद की बैठक अभी गुजरात के गांधीनगर में हुई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला जल विश्वविद्यालय खुलेगा? तो अभी उत्तर प्रदेश में भारत का पहला जल विश्वविद्यालय खुलेगा, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में गंगा उत्सव के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डेली पोस्ट करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने career से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम और एक्स पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram और एक्स पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन विदाउट एनी हेजिटेशन डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.